Aloo gobhi ki sabji तो आपने बहुत बारी बनाकर खाई होगी, सबके अपने अपने तरीके होते हैं। एक बार आप मेरे तरीके से ये वाली रेसिपी इस तरीके से बना कर देखिएगा, आप इसके फ़ैन हो जाएंगे और ये आपको ना बहुत पसंद आएगी। बहुत ज़्यादा कोई तामझाम मैंने इसमें नहीं किया है, बहुत ही अच्छे से ये रेसिपी बनाई है और इसका जो टेस्ट है ना वो तो बहुत ही ज़्यादा शानदार है। तो हमारे यहाँ ये वाली रेसिपी कैसे बनती है वही तरीका मैंने आज आपके साथ शेयर किया है। तो यहाँ पर मैंने फूल गोभी ले लिया है और इसको एक बार मैंने पहले ही साफ़ कर लिया था पानी से और उसके बाद अब इसके जो टुकड़े हैं ना वो हम इस तरीके से अलग कर लेते हैं। इससे आप इन्हें अच्छे तरीके से देख भी पाते हैं, जैसे कीड़े वगैरह तो होते ही हैं इसमें बहुत छोटे छोटे, तो वो भी आप अच्छे से देख पाएंगे जब इस तरीके से इनके पीसेस अलग करते हैं। तो अब क्या करना है, जब इसके टुकड़े आप कट कर लीजिए ना तो पीछे से थोड़ा थोड़ा सा इसको ऐसे मतलब हल्का सा छिलके टाइप होता है पतला सा, तो इसे आप रिमूव कर दीजिए और उसके बाद इसमें चारों मतलब चार इसमें कट लगा दीजिएगा इस तरीके से। तो इससे क्या होता है ना, जो ग्रेवी होती है, जो मसाले होते हैं गोभी गोभी में काफ़ी अच्छे से अंदर तक चले जाते हैं, आपकी गोभी जल्दी से कुक भी हो जाती है और खाने में आपको बहुत टेस्टी लगेगी। कुछ इस तरीके से मैंने कट लगा दिया है। तो सारे गोभी को हम इसी तरीके से इसका जो हल्का हल्का सा छिलके टाइप होता है ना पीछे से, उसको हटा देंगे और इस तरीके से कट लगा देंगे। तो गोभी की सब्ज़ी जब भी आप बनाइए तो कोशिश कीजिए ना उसके जो टुकड़े हैं बहुत ज़्यादा छोटे मत रखिए, नहीं तो अगर बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं ना तो जब गोभी अच्छे से पक जाती है तो वो फिर मैश होने लगती है। बाकी आपकी पसंद है। तो हल्के गुनगुने पानी में मैंने इसको इस तरीके से एक से दो बार वॉश कर लिया है और इसमें कीड़े वगैरह तो बिल्कुल नहीं थे, काफ़ी अच्छे से मैंने देखा है। क्योंकि जो सर्दियों वाली गोभी आने लगती है ना तो फिर उसमें उतने ज़्यादा कीड़े नहीं होते हैं, सीज़न के पहले जो मिलती है उसमें थोड़े ज़्यादा ही होते हैं। तो गोभी को साफ़ करके रख लिया है और ये नई वाली आलू मैंने ले ली है थोड़ी सी, जितनी आपको डालनी हो उस हिसाब से आप ले लें। मैंने मीडियम साइज़ की आलू ली है, चार से पाँच या छः होंगी। और उसके बाद इसका रफली छिलका मैंने हटा लिया है। नए वाले आलू में थोड़े बहुत छिलके होते हैं ना तो वो अच्छी लगती है खाने में। और इसके भी टुकड़े इस तरीके से थोड़े मोटे मोटे मैंने रख लिए हैं और इन्हें भी साफ़ कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने एक प्याज ली है बड़े साइज़ की, थोड़ी सी लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा और हरी मिर्ची। इन सब का हम पेस्ट बनाएंगे। ध्यान रखिएगा पानी इसमें कुछ नहीं डालना है हमें। तो चलिए अब इसको हम पीस लेते हैं। तो प्याज वाले मसाले को मैंने पीस लिया है। अब कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल चार बड़े चम्मच। चार बड़े चम्मच मैंने अभी डाला है, इसी में मेरी पूरी सब्जी बनने वाली है और आप देखिएगा कि आपको ये बहुत पसंद भी आएगी। तो आप सबसे पहले इसमें कटे हुए आलू डाल देंगे और इन आलूओं को हम हल्का सा फ्राई करेंगे। बहुत ज़्यादा मैंने फ्राई नहीं किया है सारी सब्जियों को, बहुत ही कम फ्राई किया है, मतलब आलू थोड़े से क्रिस्पी हो जाए ऊपर की जो लेयर है। तो आलूओं को हल्का हल्का सा फ्राई कर लिया है, देखिए काफ़ी बढ़िया सा कलर भी आ चुका है। तो अब इसको निकाल लेते हैं।
और ये जो तेल बचा हुआ है ना, इसी बचे हुए तेल में वापस से हम गोभी को डालकर फ्राई कर लेंगे, क्योंकि दोनों चीज़ों को आप चाहें तो एक साथ भी फ्राई कर सकते हैं, बट जो गोभी है, जो आलू है, दोनों को फ्राई करने का जो टाइम है वो थोड़ा अलग अलग देंगे ना तो ज़्यादा अच्छा रहता है। बाकी आप फ्राई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो गोभियों को मैंने हल्का सा ब्राउनिश कर लिया है, बहुत ज़्यादा इन्हें भी फ्राई नहीं किया है। और ये देखिए, गोभी भी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं ना, अच्छे से भून चुकी है तो अब इसे हम निकाल लेते हैं। और उसके बाद भी इसमें एक से दो चम्मच तेल बचा हुआ था, बहुत ज़्यादा तो मैंने इसमें नहीं तेल ऐड किया है। और अब हम कुछ मसाले रेडी करते हैं तो यहाँ पर मैंने तीन चम्मच दही ली है, दही बहुत ज़्यादा खट्टी वाली इस्तेमाल मत कीजिएगा। और अब इसमें ऐड करेंगे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, धनिया पाउडर ऐड करेंगे दो चम्मच, एक चम्मच डालेंगे सब्जी मसाला और एक चम्मच डालेंगे हल्दी का पाउडर। और सारी चीज़ों को पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो दही है ना वो अच्छे से फेंट जाए, लम्स फ्री हो जाए। और ये देखिए मसाले दही काफ़ी अच्छे से स्मूथ इसका पेस्ट बन चुका है तो इसमें तीन से चार चम्मच के जितना पानी डाल देंगे और इसके हम पतला सा घोल बना लेते हैं। बहुत ज़्यादा पतला मत कीजिएगा। और इस मसाले से इस तरीके से जब आप ये वाली रेसिपी बनाएंगे ना तो आपको बहुत पसंद आएगी, टेस्ट भी आपको अलग मिलेगा। अब उसी बचे हुए तेल में एक मैंने तेज़पत्ता डाला है, चक्रफूल डाला है और इलायची डाल दिया है, एक छोटी चम्मच जीरा डाल दिया है। इन तीनों चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे, फिर थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे, फिर जो प्याज वाला पेस्ट बनाया है ना उसे डाल देते हैं। और उसके बाद ये वाले प्याज वाले जो पेस्ट है इसको काफ़ी बढ़िया से हम भूनेंगे, तो दो से तीन मिनट का टाइम आपको लग जाएगा। ये सारे मसाले जब आप अच्छे से भूनेंगे ना तो आपकी जो सब्जी है वो डेफिनेटली बहुत अच्छी बनेगी, बहुत स्वादिष्ट लगती है। तो ये देखिए बिल्कुल भुरभुरे से ये मसाले हो चुके हैं। तो अब इसी टाइम पे मैंने टमाटर का पेस्ट ऐड किया है जो कि एक कप के जितना है, और टमाटर देखेंगे तो मैंने तीन लिया हुआ था। फिर जो मैंने मसाले घोल कर रखे थे वो डाल देंगे और इन्हें मिक्स कर लेंगे और इन्हें ढक देंगे तीन से चार मिनट के लिए। बीच बीच में आप इसे चलाते रहें जब तक कि मसाले तेल ना छोड़ने लगें, अच्छे से कुक ना हो जाएं। तो ये देखिए मसाले जो है काफ़ी बढ़िया से तेल को रिलीज़ कर दिए हैं, जो कि तेल काफ़ी सतह पर आ चुका है, आप देख ही सकते हैं, और बहुत ही अच्छी सी खुशबू भी आने लगी है। तो अब इसमें कटे हुए आलू गोभी को डाल देते हैं और ये वाली रेसिपी ट्रस्ट मी गाइस आपको बहुत अच्छी लगेगी, एक बार बनाकर तो देखिएगा। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, इसको मिक्स करेंगे और इसकी ग्रेवी आप जैसी रखना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग इसमें पानी ऐड कीजिएगा। अगर चावल के साथ खाना है थोड़ा पतला रखिएगा या फिर जैसा आपको पसंद हो। तो मुझे ये चावल के साथ बनाना था तो मैंने थोड़ा सा पानी इसमें ज़्यादा डाला है और अब इसको मिला देते हैं। दो ग्लास मैंने पानी डाला है, बड़ी ग्लास से दो ग्लास। तो अब सब्जी को हम ढक देंगे जब तक कि अच्छे से पक नहीं जाती है। वैसे सारी चीज़ें थोड़ी थोड़ी फ्राई भी हैं तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो अब इसको हम ढककर पका लेते हैं। चार से पाँच या छः मिनट का टाइम लगा होगा, इससे ज़्यादा नहीं। फिर लास्ट में आपको ऐड करना है कसूरी मेथी, जो कि एक चम्मच है। कसूरी मेथी से इसका जो टेस्ट है बहुत अच्छा लगता है। और उसके बाद एक छोटी चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे। ये होममेड गरम मसाला है जिसकी रेसिपी ऑलरेडी मैंने अपने चैनल पर अपलोड करी है, एकदम परफेक्ट रेसिपी आपको दी है। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो चैनल पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं।
और ये सब डालने के बाद ना इसको केवल एक से दो मिनट के लिए और पका लेंगे क्योंकि सब्जी हमारी कुक हो ही चुकी है। बस गैस को बंद करेंगे और खूब सारी कटी हुई धनिया की पत्ती ऐड करेंगे। मतलब आपको नहीं पसंद है तो कम डालिए या फिर स्किप कीजिए, बट सब्जी में अगर धनिया की पत्ती पड़ जाती है ना तो वो देखने का उसका जो कलर है ना वो बहुत अच्छा लगता है और सब्जी ना खाने का भी मन हो जाता है। और बिना धनिया पत्ती वाली सब्जी तो मुझे नहीं पसंद है, अगर आपको पसंद है तो कोई बात नहीं। तो अब इन चीज़ों को मैंने मिक्स कर लिया है और इसकी ग्रेवी, इसकी कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है जैसे मुझे चाहिए थी। अगर आपको रोटी के साथ खानी है तो थोड़ी सी इसका जो ग्रेवी है आप सुखा लीजिएगा या पानी कम डालिएगा। तो देख सकते हैं ना कितना गजब इसका कलर आया है, टेस्ट बहुत अच्छा है, टेक्सचर भी एकदम परफेक्ट है। तो आप इसको चावल रोटी किसी के साथ भी खाइए। उम्मीद है कि ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। तो एक बार प्लीज़ इस तरीके से ट्राई कीजिएगा और अगर इस तरीके से बनाया है तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और ट्राई करने के बाद अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आलू गोभी या सब्जी की बहुत सारी अलग अलग वैरायटी की रेसिपी मैंने अपलोड की है अपने चैनल पर, तो आप चैनल पर चेकआउट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड।